और अब बात करते हैं शिवपुरी जिले के खनियाधाना थाना अंतर्गत नगरी क्षेत्र में, जहां एक महिला का अपने समधी से भरे बाजार में विवाद हो गया। इस दौरान समधी और समधन के बीच जमकर हाथापाई हुई। समधी समधन के बीच हुई हाथापाई में समधी ने अपने समधन की पसलियां तक फ्रैक्चर कर दी, तो वहीं समधन ने भी अपने समधी को चप्पलों से खूब पीटा। भरे बाजार में हो रहे तमाशे की सूचना जैसे ही पुलिस को लगी तो मौके पर पहुंचकर पुलिस ने दोनों समधी और समधन के बीच हो रहे झगड़े को रुकवाया, जिसके बाद समधन की शिकायत पर समधी के खिलाफ खनियाधाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। समधी और समधन के बीच हुई हाथापाई का वीडियो अब सोशल मीडिया में भी वायरल हो रहा है। खनियाधाना के ग्राम मोहारी कला की रहने वाली साबोबाई जाटव ने जानकारी देते हुए बताया कि 6 महीने पहले उनकी बेटी की मौत ससुराल में हो गई थी, जिसका जिम्मेदार बेटी के ससुराल वालों को ठहराया गया था। इसकी शिकायत खनियाधाना थाने में भी दर्ज कराई गई थी। शिकायत को वापस लेने के लिए उनके समधी श्याम प्रकाश जाटव लगातार पुलिस पर दबाव बना रहे थे। साबूबाई ने बताया कि उनका समधी श्यामलाल जाटव शासकीय माध्यमिक विद्यालय खनियाधाना में हेडमास्टर के पद पर पदस्थ है, जिसके चलते वो रसूख के बल पर पुलिस कार्रवाई को वापस लेने का दबाव बना रहा है। वहीं बेटी की मौत के बाद जब उसका लड़का थाने में शिकायत दर्ज कराने गया तो उसके साथ समधी श्यामलाल के छोटे बेटे ने उस समय मारपीट भी की थी और बीते एक दिन जब खनियाधाना के बाजार में उसे मिल गया तो उसके साथ ही उसने जमकर मारपीट की थी। खनियाधाना थाना प्रभारी दिनेश शारी ने कहा है कि महिला को चोटें आई हैं, उसकी पसलियों में भी फ्रैक्चर पाया गया है। महिला की शिकायत पर श्यामलाल जाटव के खिलाफ मारपीट की धाराओं में मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी गई है।